Hello friends, welcome to all about taxes. Myself CA Manoj Gupta and you are watching all about taxes. आज हम अपनी इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आप अपना इनकम टैक्स पासवर्ड भूल गए हैं या फिर किसी वजह से आप इनकम टैक्स वेबसाइट पर लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो आप अपना पासवर्ड कैसे रीसेट कर सकते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, अगर आप इनकम टैक्स और GST से रिलेटेड अपडेट्स पाना चाहते हैं। इनकम टैक्स वेबसाइट पर आपको पांच तरीके दिए गए हैं जिससे आप अपना income tax login password reset कर सकते हैं। Number one, using Aadhaar OTP. Number two, net banking login. Number three, upload digital signature certificate. Number four, using e filing OTP. Number five, answer secret question. इन पांच में से आप कोई भी ऑप्शन एक्सरसाइज करके अपना income tax login password reset कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपको विजिट करना होगा income tax India e filing dot G O V dot in पर। साथ ही आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन here पर क्लिक करने के बाद आपको फॉरगेट पासवर्ड लिंक पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपसे आपकी यूजर आईडी पूछी जाएगी जो कि आपका पैन नंबर रहेगा। उसके बाद आपको कैप्चा कोड इंसर्ट करना है और कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आप इन पांचों ऑप्शन में से कोई भी एक ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हैं, अपना लॉगिन पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यूजिंग आधार ओटीपी। यह सबसे सिंपल प्रोसीजर है, लेकिन इसके लिए पहली कंडीशन यह है कि आपका जो पैन नंबर है, जो आधार नंबर है, वह लिंक होना चाहिए। अगर वह लिंक नहीं है तो ऐसे में आप इस ऑप्शन को यूज नहीं कर सकते हैं। तो अगर आपका पैन नंबर और आधार नंबर लिंक है तो आपको यूजिंग आधार ओटीपी सेलेक्ट करना है और उसके बाद कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। कंफर्म करने के बाद आपको जनरेट आधार ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर जो कि आधार पर रजिस्टर्ड है वहां पर एक वन टाइम पासवर्ड सेंड किया जाएगा। यह पासवर्ड आपको यहां पर एंटर करना है और वैलिडेट बटन पर क्लिक करना है। और वैलिडेट सक्सेस होने के बाद आप अपना न्यू पासवर्ड एंटर कर सकते हैं। उसके बाद आपको आपका न्यू पासवर्ड कंफर्म करना है और सबमिट बटन पर क्लिक करना है। इस तरह आप इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करके अपना लॉगिन पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिया गया है नेट बैंकिंग लॉगिन। अगर आप नेट बैंकिंग यूज करते हैं तो ऐसे में आप नेट बैंकिंग का यूज करके भी अपना लॉगिन पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको e filing login through net banking link पर क्लिक करना है और उसके बाद जो आपको बैंक की लिस्ट दी गई है उनमें से आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना है और नेट बैंकिंग के जरिए लॉगिन करते हुए ई फाइलिंग लिंक पर क्लिक करना है।
बैंकिंग के जरिए आप लॉगिन कर लेते हैं, उसके बाद आपको प्रोफाइल सेटिंग में जाकर चेंज पासवर्ड का यूज करके अपना पासवर्ड चेंज करना है और न्यू पासवर्ड एंटर करना है और साथ ही कंफर्म करना है और उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना है। Third option, upload digital signature certificate. तो अगर आपके पास आपके डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट है तो आप उनका यूज करके भी अपना लॉगिन पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको upload digital signature certificate option को क्लिक करना है। आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिए जाएंगे, new digital signature certificate, second registered digital signature certificate. तो अगर आपका डिजिटल सिग्नेचर ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो आप सेकंड ऑप्शन को एक्सरसाइज करेंगे, लेकिन अगर आपका डिजिटल सिग्नेचर ऑलरेडी रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको न्यू डीएससी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको डीएससी मैनेजमेंट यूटिलिटी को यूज करते हुए अपना सिग्नेचर अपलोड करना है और वैलिडेट बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आपका डीएससी वैलिडेट होता है उसके बाद आप अपना न्यू पासवर्ड एंटर कर सकते हैं और उसके बाद कंफर्म करते हुए सबमिट बटन पर क्लिक करना है। फोर्थ ऑप्शन आपको दिया गया है यूजिंग ई फाइलिंग ओटीपी। अगर आप किसी वजह से अपनी पुरानी ईमेल आईडी या फिर पुराने कॉन्टैक्ट नंबर को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं तो आप न्यू मोबाइल नंबर और न्यू ईमेल आईडी के जरिए भी अपना लॉगिन पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको यूजिंग ई फाइलिंग ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक करना है और कंटिन्यू बटन को प्रेस करना है। इसके बाद आपको दो ऑप्शन दिए जाएंगे, आप चाहे तो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर जो कि ऑलरेडी रजिस्टर्ड है उसके जरिए भी पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं, या फिर आप न्यू मोबाइल नंबर और न्यू ईमेल आईडी का भी यूज करके अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन आपको एक्सरसाइज करना है। उसके बाद आपको वैलिडेट बटन पर क्लिक करना है। आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों पर ही वन टाइम पासवर्ड सेंड किया जाएगा। दोनों ही पासवर्ड्स को आपको एंटर करना है और वैलिडेट बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आप अपना न्यू पासवर्ड एंटर कर सकते हैं और कंफर्म करते हुए सबमिट कर सकते हैं। पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप न्यू ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर के जरिए अपना लॉगिन पासवर्ड रीसेट करते हैं तो इसके लिए यह 24 आवर्स का समय लेता है आपके न्यू पासवर्ड को कंफर्म करने के लिए। लास्ट ऑप्शन दिया गया है आंसर सीक्रेट क्वेश्चन। तो आप सीक्रेट क्वेश्चन का आंसर करते हुए भी अपना लॉगिन पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको answer secret question button option पर क्लिक करना है। कंटिन्यू बटन पर क्लिक करते हुए आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ या फिर डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन प्रोवाइड करनी है। उसके बाद आपको अपने सीक्रेट क्वेश्चन को सेलेक्ट करना है और उसका आंसर देना है और उसके बाद सबमिट करते हुए आप अपना न्यू पासवर्ड एंटर कर सकते हैं और कंफर्म करते हुए सबमिट बटन पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स, ये वो पांच ऑप्शन दिए गए हैं आपको अपना income tax login password reset करने के लिए। आई होप फ्रेंड्स मेरी ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए हमारे चैनल ALL ABOUT TAXES को।